नमस्कार, ये लौंग है और लौंग को क्लोव्स के नाम से जाना जाता है। इसका तेल भी निकलता है जिसे क्लोव्स ऑयल के नाम से जानते हैं। इसका इस्तेमाल पूजा में किया जाता है, भोजन में किया जाता है और इसमें बहुत सारे ऐसे औषधीय गुण होने के कारण बहुत सारी आयुर्वेदिक औषधियों में इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसका स्वाद भी अच्छा होता है और सुगंध भी अच्छा होता है। सबसे बड़ी बात, इसके अंदर बहुत सारे ऐसे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो हमारी बहुत सी बीमारियों को दूर करने में हमारी मदद करते हैं। इसके अंदर एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है, एंटी इन्फ्लामेटरी गुण पाया जाता है और इसके अंदर एनाल्जेसिक गुण पाए जाते हैं, जिससे हमारे शरीर के दर्दों में राहत मिलती है और दर्द को दूर करने में ही हमारी बहुत ज़्यादा मदद करता है। इसके बाद इसके अंदर एंटी फंगल गुण पाए जाते हैं, जिसकी वजह से हमें फंगल इन्फेक्शन, जिसे हम कवक संक्रमण बोलते हैं, उससे भी हमें बचाव मिलता है। एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं, जो बैक्टीरिया के इन्फेक्शन से हमारे शरीर में तरह तरह की बीमारी होती है उससे हमें बचाव मिलता है। एंटीवायरल गुण पाए जाते हैं, जो वायरस के इन्फेक्शन से किसी भी तरह का अगर वायरस हमारे शरीर में संक्रमित करता है तो उससे भी ये हमारे हमारे शरीर को बचाता है और हमारे शरीर को निरोग रखने में हमारी बहुत ज़्यादा मदद करता है। एंटी इन्फ्लामेटरी का काम ये होता है कि हमारे शरीर में अगर कहीं सूजन हो गई है तो उसको दूर करने में हमारी मदद करता है। एंटीसेप्टिक का काम होता है अगर हमें कहीं चोट लग गई है, जख्म हो गया, जिससे उसको भरने में, किसी घाव को भरने में हमारी बहुत ज़्यादा मदद करता है। इसकी मात्रा बता देता हूँ मैं आपको, एक से दो ग्राम इसकी मात्रा सुबह शाम इस्तेमाल की जा सकती है, मगर कई बीमारी ऐसी होती है जिसमें इसका इस्तेमाल तीन बार भी किया जाता है। ज़्यादातर इसको खाना खाने के बाद इस्तेमाल किया जाता है, मगर कुछ बीमारियों में खाना खाने से पहले भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसकी तासीर गर्म होती है। इससे जो तेल निकलता है ना, उस तेल को एक से दो बूंद एक चम्मच देसी खांड में मिला के खाने से बहुत अच्छा लाभ मिलता है और बहुत सारी बीमारियों में बहुत फायदेमंद भी होता है। और इसके तेल को सिंपल तेल में मिला के मालिश करने में भी बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है। अब इसको किस रूप में इस्तेमाल करना सबसे अच्छा माना जाता है, इसको चबा के भी हम खा सकते हैं, इसको पाउडर बना के भी एक से दो चुटकी हम अपना इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद इसका काढ़ा बना के भी हम पी सकते हैं। इसका इस्तेमाल कितने दिन करें कि हमारी बीमारी जड़ से ठीक हो जाए, मैं ये बता देता हूँ। जिन लोगों की बीमारी बिल्कुल नई है, जैसे मान के चलिए कि थोड़े दिन पुरानी है, क्योंकि बीमारी की स्टेज पे डिपेंड करता है, जिसे हम ग्रेड कहते हैं, या बीमारी कितनी पुरानी है उस पर डिपेंड करता है कि किस व्यक्ति को कितने दिन लेनी चाहिए। बस मैं आपको एग्जाम्पल के लिए, उदाहरण के तौर पे बता देता हूँ कि जिन लोगों की बीमारी अगर मान लीजिए कि एक महीने पुरानी है, उनको एक से दो हफ्ते इसका इस्तेमाल करना चाहिए। अगर किसी की बीमारी ज़्यादा पुरानी है, छः महीने, साल, दो साल पुरानी है, उन लोगों को एक से तीन महीने का समय इसका इस्तेमाल करके लाभ उठा सकते हैं और अपनी बीमारी को जड़ से ठीक कर सकते हैं। जिन लोगों के दांत में, जाड़ में दर्द रहता है और उनके दांत जाड़ में कीड़ा लगा हुआ है, कीड़े ने दांत को काफ़ी ज़्यादा मात्रा में खा चुका है, तो उन लोगों को कहना चाहूँगा इसका पाउडर बना के रुई की सहायता से उस गड्ढे में इसको भर दिया जाए या इसका जो तेल आता है लौंग का तेल, वो रुई में डुबो के उस गड्ढे में डाल दिया जाए तो उसी समय दांत के दर्द में आराम मिल जाता है, क्योंकि इसके अंदर एंटी इन्फ्लामेटरी गुण पाया जाता है और एनाल्जेसिक गुण पाया जाता है, जिससे क्या होता है कि अंदर की सूजन खत्म हो जाती है और मवाद निकल जाता है, गंदा खून निकल जाता है, जिससे दांत दर्द में आराम मिल जाता है और सूजन भी खत्म हो जाती है। सूजन और मवाद खत्म होने पे दर्द भी ठीक हो जाता है। जिन लोगों के मुंह से बदबू आती है, चाहे वो पायरिया की शिकायत हो, चाहे वो पेट की खराबी के कारण उनके मुंह से बदबू आती है, उन लोगों को कहना चाहूंगा इसका पाउडर बना के सुबह शाम मंजन करने से बहुत अच्छा लाभ मिलता है। इसके मंजन में आप लौंग 50 ग्राम, 50 ग्राम माजूफल और 50 ग्राम हल्दी साबुत और 10 ग्राम आपने सेंधा नमक मिलाना है। उसको पीस के पाउडर बना के मंजन बना लेना है। उसको सुबह शाम करने से मुंह से बदबू नहीं आती और मुंह से संबंधित सभी तरह के विकार दूर हो जाते हैं। अब मैं आपको इसका दूसरा तरीका भी बता देता हूँ जिससे मुंह की बदबू को दूर किया जा सकता है। एक से दो पीस लौंग को चबा के अच्छे से उसको चबाने से और जब चबा के उसका रस अंदर ले जाएं, उससे भी मुंह की बदबू खत्म हो जाती है। अब मैं तीसरा तरीका बता देता हूं कि एक से दो पीस लौंग को लेके थोड़ा कूट के एक कप पानी में डाल के पकाएं। जब पानी पक उबल उबल के आधा कप रह जाए, उसे नीचे उतार के जब बिल्कुल ठंडा हो जाए तो उसमें मुंह में डाल के अच्छे से कुल्ला करके उसे फेंक दे। इससे भी मुंह की बदबू खत्म हो जाती है। जिन लोगों की पाचन शक्ति कमजोर है, कुछ भी खाते हैं तो पेट में भारीपन रहता है, खाना पचता नहीं है, पेट में गैस बनती है, पेट अफर जाता है और पेट में दर्द बहुत तंग करता है, उन लोगों को कहना चाहूंगा कि इसका पाउडर बना के रख लें और दो चुटकी इसका पाउडर, एक चुटकी सेंधा नमक का पाउडर मिला के उसे मुंह में रख के ऊपर से गुनगुना पानी पीने से पेट की गैस खत्म हो जाती है, पेट में दर्द खत्म हो जाता है और पाचन शक्ति भी बढ़ जाती है। कुछ भी खाएंगे वो जल्दी हजम हो जाएगा। दो चुटकी से ज्यादा इसका इस्तेमाल मत करें क्योंकि इसकी तासीर गर्म होती है। जिन लोगों का जी हमेशा मिचलाता रहता है, उल्टी जैसा मन करता रहता है और बार बार उल्टी आ भी जाती है, खास तौर पे महिलाएं जिनको जो गर्भवती हैं या मान लीजिए जो महिलाएं सफ़र करती हैं और सफ़र करने के बाद उनके सिर में दर्द होता है, उल्टियों की शिकायत हो जाती है, बस उनको लगती है, तो उन महिलाओं को कहना चाहूँगा एक से दो पीस मुंह में डाल के अच्छे से चबाएं, इसका रस अंदर ले जाएं। इससे आपका जी मिचलाना बिल्कुल दूर हो जाएगा और आपका उबकाई आना या उल्टी आने की शिकायत दूर हो जाएगी। दूसरा तरीका इसका क्या है कि इसको पीस के पाउडर बना लें, दो चुटकी एक कप पानी में डाल के अच्छे से उबालें। जब उबल उबल के पानी आधा कप रह जाए उसे नीचे उतार के ठंडा होने पे छान के उसमें स्वाद अनुसार सेंधा नमक और आधा नींबू का रस निचोड़ के उसे चाय की तरह पीने से बहुत अच्छा लाभ मिलता है। जी मिचलाना, उल्टी की शिकायत दूर हो जाती है। जिन लोगों के जोड़ों में जगह जगह दर्द रहता है, चाहे वो वात विकार के कारण हो, चाहे गठिया गवाई के कारण हो, उन लोगों को कहना चाहूँगा इसका पाउडर बना के एक से दो चुटकी मुंह में रख के ऊपर से गर्म पानी पीना सुबह शाम खाना खाने के बाद बहुत फायदेमंद होता है। और इसका जो तेल होता है वो तेल मान के चलिए कि 10 बूंद और एक चम्मच सरसों का तेल में मिला के जिस जगह पे दर्द है या सूजन है उस जगह पे हल्के से मालिश करने से दर्द बिल्कुल दूर हो जाता है। जिन लोगों को श्वास नली में, फेफड़ों में सूजन की शिकायत है या अस्थमा एलर्जी की शिकायत है, उन लोगों को कहना चाहूँगा कि लौंग का पाउडर बना के एक से दो चुटकी और शहद एक चम्मच उसमें मिला के अच्छे से सुबह शाम खाना खाने के आधे घंटे बाद चाटे और लौंग का जो तेल है उसकी पांच बूंदे एक चम्मच सरसों के तेल में मिला के अच्छे से माथा, नाक, गला, छाती, पसली, पीठ पे मालिश करने से बहुत अच्छा लाभ मिलता है और अस्थमा एलर्जी में फ़ायदा होता है। श्वसन तंत्र में जैसे श्वास नली में, फेफड़ों में अगर आपके सूजन और इन्फेक्शन एलर्जी है वो भी आपकी दूर होती चली जाएगी। इसका एक और तरीका भी है कि आप इसकी भाप भी ले सकते हैं। लौंग का पाउडर आप एक कप पानी में डाल के अच्छे से उबाल के उसे नीचे उतार के उसके बाद सुबह शाम इसकी भाप भी ले सकते हैं और इसका काढ़ा पी भी सकते हैं। मतलब ये एक लौंग के कई फायदे आपको मैंने बता दिए, इसमें से जो आपको आसान लगे वो तरीका इस्तेमाल करके लाभ उठा सकते हैं। जो लोग कान दर्द की समस्या से परेशान हैं उन लोगों को कहना चाहूँगा, चाहे वो छोटे बच्चे हों चाहे बड़े हों, उनको कहना चाहूँगा कि लौंग का पाउडर बना के एक चुटकी पाउडर एक चम्मच सरसों के तेल में डाल के एक कटोरी में डालें और अच्छे से उसे गर्म कर लें। उसके बाद उस तेल को नीचे उतार के जब बिल्कुल ठंडा हो जाए उसे कपड़े से छान के एक से दो बूंद कान में डालने से अगर किसी तरह से भी आपके कान के पर्दे या कान के आसपास की मांसपेशियों में सूजन है वो खत्म हो जाएगी। किसी तरह का बैक्टीरिया, वायरस या फंगस इन्फेक्शन है वो भी दूर हो जाएगा और आपका कान दर्द बिल्कुल ठीक हो जाएगा। क्योंकि मैंने इसमें आपको शुरू में बताया था कि इसके अंदर सूजन खत्म करने का, दर्द खत्म करने का और इन्फेक्शन को खत्म करने के बहुत अच्छे गुण पाए जाते हैं। जो लोग पिंपल से परेशान है, जिसे मुहासे कहते हैं, कील से परेशान है, ब्लैक हेड से, वाइट हेड से परेशान है, तो उन लोगों को कहना चाहूँगा कि लौंग का पाउडर बना के चौथाई चम्मच एक कटोरी में डालें और एलोवेरा का रस दो चम्मच उसमें डाल के अच्छे से पेस्ट बना के चेहरे पे लगाएं। जहां जहां पिंपल्स है, जहां जहां दाग है, जहां जहां ब्लैक हेड्स है, जहां जहां वाइट हेड्स है, वहां लगाएं और आधा घंटा छोड़ दें। उसके बाद हल्के गुनगुने पानी से उसे धो दें। ऐसा हफ्ते में तीन बार करने से pimples, white heads, black heads और निशान बिल्कुल दूर हो जाते हैं और चेहरा बिल्कुल निखर जाता है।
जिन लोगों को हिचकी बहुत तंग करती है, चाहे वो हिचकी गले की वजह से हो, चाहे वो फेफड़ों की वजह से हो, चाहे दिल की वजह से, चाहे वो पेट की वजह से हो, उन लोगों को कहना चाहूँगा कि परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। लौंग का पाउडर एक से दो चुटकी लेना है, मयूर चंद्रिका भस्म एक से दो चुटकी लेनी है, शहद एक चम्मच लेना है, तीनों को मिला के सुबह दोपहर शाम खाना खाने से आधा घंटा पहले आपने चाटना है और बिल्कुल कुछ ही दिनों में हिचकी बिल्कुल दूर हो जाएगी। जब तक हिचकी आपकी ख़त्म नहीं होती तब तक आपने लिक्विड आहार ज़्यादा लेना है, जैसे जूस हो गया, दूध हो गया, दही लस्सी होगी। इसके बाद आपने दलिया, खिचड़ी, इन चीज़ों का ज़्यादा इस्तेमाल करना है, प्राणायाम ज़्यादा करना है, गुनगुना पानी ज़्यादा पीना है। जैसे ही हिचकी ठीक होगी अगले दिन से जो मर्जी खाएं, जैसे मर्जी रहें, कोई परेशानी नहीं। और जब तक परहेज करें जब तक आपकी हिचकी ठीक ना हो। जो लोग खांसी से परेशान है, चाहे वो बैक्टीरिया, वायरस, फंगस इन्फेक्शन के कारण खांसी है, चाहे वो किसी तरह की एलर्जी के कारण खांसी हो, आपने देखा होगा छोटे बच्चों को काली खांसी ज़्यादा हो जाती है, जिसे वूपिंग कफ के नाम से जानते हैं, जिसे कुत्ता खांसी भी बोलते हैं। इतनी खांसी हो जाती है कि आंख लाल हो जाती है, आंखों से आंसू आने लग जाते हैं, पेट में जगह जगह दर्द होने लग जाता है, मुंह बिल्कुल लाल हो जाता है। तो उन लोगों को कहना चाहूँगा, खांसी किसी भी तरह की है, बलगमी है, सूखी है, किसी भी कारण से है, तो लौंग का पाउडर एक से दो चुटकी एक चम्मच शहद में मिला के सुबह दोपहर शाम को चाटे और इसको चाटने के बाद आधे घंटे तक कुछ खाएं पिए ना, जिससे आपकी सभी प्रकार की हिचकी बिल्कुल दूर हो जाएगी। अगर इसको ज़्यादा अच्छा बनाना चाहते हैं तो साथ में मुलेठी का पाउडर भी आप मिला सकते हैं। मुलेठी का पाउडर जब मिलाएंगे तो कैसे इस्तेमाल करेंगे मैं वो बताता हूँ। आधा चम्मच मुलेठी का पाउडर, एक से दो चुटकी लौंग का पाउडर और एक चम्मच शहद। इस तरह करके आप दिन में तीन बार इसका इस्तेमाल खाना खाने के बाद कर सकते हैं और सभी प्रकार की हिचकी को दूर कर सकते हैं। जिन लोगों की नज़र कमज़ोर है उन लोगों को कहना चाहूँगा कि आंवला पाउडर एक चम्मच और एक से दो चुटकी लौंग का पाउडर मिला के एक चम्मच शहद मिला के सुबह खाली पेट रोजाना इस्तेमाल करने से आंखों की रोशनी बढ़ती है और नज़र तेज हो जाती है। जिन लोगों के गले में हमेशा, फेफड़ों में हमेशा बलगम जमा रहती है और बोलने में, सांस लेने में तकलीफ होती है, उन लोगों को कहना चाहूँगा लौंग का पाउडर बना के एक से दो चुटकी एक चम्मच शहद में मिला के सुबह शाम इस्तेमाल करने से फेफड़ों व गले की बलगम बिल्कुल ख़त्म हो जाती है और वो बिल्कुल जड़ से ठीक हो जाते हैं। जिन लोगों को गलत खान पान या गलत रहन सहन के कारण उल्टी दस्त की शिकायत हो गई है, जिसे हम फूड पॉइजन बोलते हैं, या कई बार क्या होता है कि ज़्यादा मात्रा में हो जाती है जिससे दस्त और उल्टी ज़्यादा हो जाती है, शरीर में पानी की कमी हो जाती है और कई बार ऐसी भी स्थिति आ जाती है कि हैजे की शिकायत हो जाती है, तो उन लोगों को कहना चाहूँगा कि एक कप पानी में लौंग का पाउडर एक से दो चुटकी डालें, उसे अच्छे से पकाएं और जब उबल उबल के आधा कप रह जाए उसे नीचे उतार के छान के उसमें स्वाद अनुसार सेंधा नमक और स्वाद अनुसार देसी खांड मिलाएं और उसमें आधा नींबू निचोड़ के उसका रस डाल के मिला के सुबह दोपहर शाम पीने से चाय की तरह धीरे धीरे पिए। इसको पीने से क्या होता है कि सभी प्रकार के फूड पॉइजन बिल्कुल ठीक हो जाते हैं और सभी तरह के हैजे में बहुत अच्छा लाभ मिलता है और शरीर में किसी भी तरह की पानी की कमी नहीं होती है और पानी की कमी हो भी जाए तो वो भी दूर हो जाती है। जिन लोगों को हमेशा बुखार परेशान करता है, चाहे वो बुखार किसी भी प्रकार का हो, किसी भी कारण से, चाहे अंदरूनी अंगों में इन्फेक्शन के कारण, बैक्टीरिया वायरस के इन्फेक्शन के कारण, या शरीर की सप्त धातुएं जो बोलते हैं उसमें संक्रमण के कारण, या वात पित्त कफ दोष बढ़ जाने के कारण, किसी भी कारण से अगर आपको बुखार होता है तो उन लोगों को कहना चाहूँगा नेपाली चिरैता 100 ग्राम, गिलोय 100 ग्राम और लौंग 20 ग्राम, इन तीनों को पीस के पाउडर बना लें और इसका जो पाउडर बनेगा उसे डब्बे में डाल के रख दें। सुबह शाम एक चम्मच पाउडर निकालें, एक कप पानी में डाल के उसे अच्छे से पकाएं। जब उबल उबल के पानी आधा कप रह जाए उसे नीचे उतार के उसे जब ठंडा हो जाए छान के उसमें स्वाद अनुसार देसी खांड या शहद मिला के, दोनों में से कोई एक चीज़ मिला के सुबह दोपहर शाम खाना खाने से पहले आधा घंटा पहले इस्तेमाल करने से सभी तरह के बुखार शरीर से बाहर निकल जाते हैं और रोगी बिल्कुल स्वस्थ हो जाता है। जिन पुरुषों को सेक्सुअल परेशानी है, वो ठीक ढंग से अपने साथी के साथ संभोगी क्रिया नहीं कर पाते, जिसे हम नामर्दी बोलते हैं, शीघ्र पतन की शिकायत से परेशान है, उन पुरुषों को कहना चाहूँगा कि लौंग का पाउडर बना के एक से दो चुटकी लौंग का पाउडर एक चम्मच शहद में मिला के सुबह शाम खाना खाने के आधे घंटे बाद चाटना है और इसके आधे घंटे तक कुछ खाना पीना नहीं है। इसका लगातार इस्तेमाल करने से नामर्दी और शीघ्र पतन की शिकायत दूर हो जाती है। इसी तरह आपने क्या करना है कि तिल का तेल लेना है 100 ग्राम, उसमें 20 ग्राम लौंग और 20 ग्राम जायफल, 20 ग्राम जावित्री और 20 ग्राम अकरकरा, इन चारों चीज़ों को पीस के पाउडर बना के उस तेल में अच्छे से पका लें। उस तेल को छान के नीचे उतार के लिंग की सुबह शाम मालिश करने से लिंग की नसें व मांसपेशियां ताकतवर हो जाती हैं और शीघ्र पतन और नामर्दी की शिकायत दूर हो जाती है। जिन लोगों को शरीर में खारिश, खुजली या मान लीजिए फंगल इन्फेक्शन जिसे दाद बोलते हैं, या एक्जिमा की शिकायत है, या फोड़े फुंसी या नासूर जिसे हम भगंदर बोलते हैं, किसी भी चीज़ से परेशान है, उन लोगों को कहना चाहूँगा कि हल्दी साबुत 50 ग्राम, सूखी नीम की पत्ती 50 ग्राम, 50 ग्राम लौंग लेके उसको तीनों को पीस के पाउडर बना के मिला के इस पाउडर को देसी घी में मिला के लेप करने से खारिश, खुजली, दाद, एक्जिमा, फोड़े फुंसी व नासूर जिसे भगंदर की शिकायत बोलते हैं वो जड़ से ठीक हो जाती है।
लौंग के मैंने आपको इतने सारे फ़ायदे बताए तो कुछ नुकसान बताए, तो ज़रूरत से ज़्यादा मात्रा में इसका इस्तेमाल मत करें। जिन लोगों की पित्त प्रकृति वाला शरीर है उन लोगों को भी कहना चाहूँगा, इसकी तासीर गर्म होती है, इसलिए ये आपको नुकसान कर सकता है। पित्त प्रकृति वाले व्यक्ति इसका इस्तेमाल ना करें। जो महिलाएं बच्चे को दूध पिलाती हैं उन महिलाओं को कहना चाहूँगा कि लौंग का इस्तेमाल करना आपके लिए नुकसानदायक हो सकता है। ज़्यादा मात्रा में लौंग का इस्तेमाल करने से आंतों में जलन, गले में जलन व गुर्दों की बीमारी आपको तंग कर सकती है, इसलिए जो मात्रा मैंने बताई है उससे ज़्यादा मात्रा में इसका इस्तेमाल नहीं करें। जिन लोगों का खून पतला है उन लोगों को इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। जिनका शुगर लो रहता है उन लोगों को इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। जिनके नाक से, मुंह से या पेशाब के रास्ते या गुदा मार्ग से खून आता है या खूनी बवासीर से परेशान है उन लोगों को लौंग का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। और आज के लिए इतना ही, अगली वीडियो में कुछ और लेके मिलता हूँ। धन्यवाद।